दोस्तों, इस देश में शाकाहारी लोग भी रहते हैं और मांसाहारी लोग भी रहते हैं। इस देश का कानून उन्हें उनकी इच्छा के मुताबिक खाने का अधिकार देता है। आप जो खाना चाहते हैं वो खा सकते हैं। यानी इस देश में रह रहे हर नागरिक के पास कानून के तहत उसका मौलिक अधिकार है कि वो जो चाहे वो खा सकता है, उसके पास खाने का अधिकार है। ऐसे में उसे नॉनवेज खाने से रोकना ये कानून के खिलाफ जाएगा, इतना तो समझा जा सकता है। लेकिन ये बात शायद ही ऐसा कोई होगा दोस्तों जो ना जानता हो। मगर हैरानी होती है कि कुछ लोग सब कुछ जानते हुए भी सुप्रीम कोर्ट पहुंच जा रहे हैं। इस बार एक ऐसी ही याचिका दाखिल की गई है। उस याचिका में क्या मांग की गई है और उस याचिका को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने क्या प्रतिक्रिया दी है, क्या कहा है, आप जानेंगे तो आप दंग रह जाएंगे और वो हम आपको इस खबर में बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं the nation. दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट में फिर एक ऐसा मामला गया जहां याचिका पर सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने सुनवाई से ही इनकार कर दिया। और ये जो याचिका थी ये जनहित याचिका थी, यानी पीआईएल थी जो कि दाखिल की गई थी। याचिका में क्या लिखा था? याचिका में लिखा था कि मांस खाने पर बैन लगे, यानी प्रतिबंध लगे। आपको इस वक्त स्क्रीन पर हम लाइव लॉ की खबर दिखा रहे हैं। ये खबर साफ तौर पर कहती है कि सुप्रीम कोर्ट में एक जनहित याचिका यानी पीआईएल दाखिल की गई। इस याचिका में कहा गया कि मांस के सेवन पर प्रतिबंध लगना चाहिए, जैसा लाइव लॉ की खबर कहती है। दोस्तों, लाइव लॉ की खबर के हवाले से हम आपको बता रहे हैं। याचिका में जानवरों की हत्या पर रोक लगाने और लोगों को लैब जनरेटेड मीट पर स्विच करने का निर्देश जो है ये देने की मांग की गई थी कि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ऐसा निर्णय दिया जाए। इस याचिका को सुप्रीम कोर्ट की बेंच ने सुनने से इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा दोस्तों, वो सुनिए। सुप्रीम कोर्ट ने साफ तौर पर कहा है कि देश में बड़ी आबादी को देखते हुए मांस के सेवन पर प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता है। जस्टिस के एम जोसेफ और जस्टिस बीवी नागरत्ना की बेंच इस पूरे मामले को संज्ञान में ले रही थी, उस पूरे मामले पर सुनवाई कर रही थी। डिवीजन ने कहा दोस्तों कि खाने के लिए जानवरों की हत्या करना यह कानून के तहत स्वीकार्य है, ऐसे में इस पर रोक लगाया नहीं जा सकता है, हम इस पर रोक नहीं लगा सकते हैं। लाइव लॉ की खबर आगे ये भी कहती है कि मामले पर सुनवाई करते हुए जस्टिस जोसेफ ने कहा कि कानून स्वयं खाने के लिए जानवरों की हत्या की अनुमति देता है, तो कानून के विपरीत जाकर कोई पॉलिसी कैसे लाई जा सकती है? आप पॉलिसी लाने के लिए बोल रहे हैं। जस्टिस जोसेफ ने आगे ये भी कहा कि याचिका के मुताबिक जानवरों के प्रति कोई क्रूरता नहीं होनी चाहिए, लेकिन कानून में यह पशु क्रूरता निवारण अधिनियम के तहत आता है और अगर इस अधिनियम की बात की जाएंगे की जाएगी तो इसमें भी धारा 11 आती है। वो धारा 11 क्या कहती है? धारा 11 खाने के लिए जानवरों को मारने की अनुमति देती है। आप कोर्ट से क्या पूछना चाह रहे हैं? क्या सरकार ऐसी नीति बना सकती है जो मौजूदा कानून के विपरीत हो? ये सवाल पूछा गया है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से दोस्तों। जस्टिस जोसेफ के अलावा बीवी नागरत्ना ने कहा कि देश में बड़ी आबादी मांस का सेवन करती है।
और देश का कानून उन्हें मांस खाने की इजाजत देता है, अनुमति देता है। इसीलिए हम मांस खाने पर पाबंदी नहीं लगा सकते हैं, रोक नहीं लगा सकते हैं। कोर्ट ने याचिकाकर्ता से यह भी पूछा कि आपने भारतीय संविधान के आर्टिकल 32 के तहत याचिका क्यों दायर की है? किसके मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है यहाँ पर, आप बताइए, कौन से मौलिक अधिकार प्रभावित हो रहे हैं? इसके साथ ही कोर्ट ने याचिका पर सुनवाई करने से इनकार किया है और याचिकाकर्ता को याचिका वापस लेने के लिए भी कह दिया गया है। तो कुल मिलाकर देखा जाए, उस शख्स की याचिका पर सुनवाई करने से कोर्ट ने साफ तौर पर मना कर दिया है, इनकार कर दिया है। साथ ही जिसके लिए ये साहब कोर्ट पहुंचे थे, जो मांग लेकर ये साहब पहुंचे थे, वो मांग धरी की धरी रह गई है। इसीलिए दोस्तों, हमने शुरुआत में ही कहा कि सुप्रीम कोर्ट में जो भी याचिकाएं दाखिल की जा रही हैं, उन तमाम याचिकाओं में से कितनी ऐसी याचिकाएं होंगी अभी तक? काफी ऐसे मामले दिन पर दिन सामने आते हैं, हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। इनमें से कई याचिकाएं होती हैं जो सुनवाई के योग्य नहीं होती। कानून पता होने के बावजूद भी अगर इस तरीके की याचिकाओं को डालकर ऐसी मांग की जा रही है तो इसे कोर्ट का समय जाया करने के तौर पर देखा जाना चाहिए, क्योंकि कोर्ट की तरफ से भी कई बार ऐसा कहा जा चुका है। मगर क्योंकि देखिए, इस देश का कानून, इस देश का लोकतंत्र अदालत में अपनी मांग और अपनी बात रखने का अधिकार देता है, इसीलिए इन याचिकाओं का सुप्रीम कोर्ट में पहुंचने का सिलसिला जो है इस वक्त जारी है। दोस्तों, आगे कब तक जारी रहता है ये आपको बताते रहेंगे। बहरहाल, इस खबर पर आपकी राय क्या है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे किसी ऐसी ही खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।